बाहर की तरफ सैनिटरी पैड्स पहने रहने की परेशानी से हमेशा के लिए छुट्टी पाने का तरीका। वो तरीका है बाहर की तरफ पैड्स पहनने की जगह अंदर की तरफ मेंस्ट्रुअल कप यूज करना, जिसका पूरा तरीका मैं इस वीडियो में दिखाऊंगी। आपको याद होगा कई साल पहले जब पैड्स आए तब भी गर्ल्स के मन में कई सवाल, डर और कंफ्यूजन हुआ करते थे, लेकिन धीरे धीरे ये पैड्स हमारी एसेंशियल नीड्स बन गए। ठीक उसी तरह अभी ये मेंस्ट्रुअल कप भी गर्ल्स के मन में कई सवाल, डर और कंफ्यूजन पैदा करता है, लेकिन साइंस ने हमेशा हमारी लाइफ को बहुत इजी बनाया है, इसीलिए ये मेंस्ट्रुअल कप हम गर्ल्स की लाइफ को बहुत इजी बना देता है। आज के इस वीडियो में आपको मेंस्ट्रुअल कप से जुड़े सभी सवालों के जवाब भी मिलेंगे और मेंस्ट्रुअल कप अंदर डालने से लेकर बाहर निकालने तक की पूरी डिटेल नॉलेज भी मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं और मेंस्ट्रुअल कप को लेकर स्टेप बाय स्टेप सारी इंफॉर्मेशन देखते हैं। सबसे पहला सवाल तो यही आता है कि मेंस्ट्रुअल कप होता क्या है। ये देखिए, ये एक ऐसा कप शेप का प्रोडक्ट होता है जो मेडिकल ग्रेड सिलिकॉन का बना होता है। इसे हमें पीरियड्स में सैनिटरी पैड्स की बजाय यूज करना होता है। ये बहुत सॉफ्ट होता है, इजी टू यूज होता है और 100% सेफ होता है। सैनिटरी पैड्स और मेंस्ट्रुअल कप को यूज करने में बेसिक डिफरेंस ये है कि सैनिटरी पैड्स आपकी बॉडी के बाहर रहते हैं, जबकि मेंस्ट्रुअल कप आपकी बॉडी के अंदर चला जाता है और वहीं आपका सारा मेंस्ट्रुअल ब्लड कलेक्ट कर लेता है। पहली बार इसे देखते ही जो फीलिंग आती है वो एक डर वाली फीलिंग आती है कि इतना बड़ा प्रोडक्ट बॉडी के अंदर इंसर्ट करके रखना होगा, फिर तो हम पैड्स के साथ ही ठीक हैं। यही फीलिंग मुझे भी आई थी, लेकिन जब मैंने इसे यूज किया तो फर्स्ट यूज में ही मेरा ये डर गलत साबित हुआ और मेंस्ट्रुअल कप मुझे पैड से कई गुना ज्यादा बेहतर लगने लगा, बिकॉज ये पूरी तरह साइंटिफिकली डिजाइन प्रोडक्ट है जिसे हमारी बॉडी के अंदर के स्पेस और शेप के अकॉर्डिंग ही बनाया गया है। लेकिन अब सवाल ये आता है कि ऑलरेडी जब हमारे पास पैड्स हैं तो हम मेंस्ट्रुअल कप क्यों यूज करें? इसका जवाब ये है कि सैनिटरी पैड्स की अपनी कई प्रॉब्लम्स हैं जो हम सभी गर्ल्स को फेस करनी पड़ती हैं। उनमें से पहली प्रॉब्लम है पैड्स यूज करने पर आने वाली स्मेल, जो एक तरफ तो खुद हमें ही सारा दिन इरिटेट किए रखती है और दूसरी तरफ हमारे आसपास बैठने वालों को हमारा ये सीक्रेट आउट कर देती है कि हमें पीरियड्स चल रहे हैं। लेकिन मेंस्ट्रुअल कप बॉडी के अंदर रहने से ये सारी प्रॉब्लम खत्म हो जाती है। सैनिटरी पैड्स को लेकर दूसरी बड़ी परेशानी हमें होती है इसे बार-बार चेंज करने की, खास तौर पर जब हम घर से बाहर हों, मार्केट में हों, ट्रैवलिंग कर रहे हों या हॉलीडेज या वेकेशंस एंजॉय कर रहे हों, तो पैड्स चेंज करना और उनको डिस्पोज करना किसी चैलेंज से कम नहीं होता। लेकिन मेंस्ट्रुअल कप एक बार बॉडी में इंसर्ट करने के बाद 10-12 घंटे तक चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि इसमें दिन भर का सारा ब्लड कलेक्ट करने जितनी कैपेसिटी होती है। पैड्स को लेकर हमारी तीसरी बहुत बड़ी प्रॉब्लम ये रहती है कि हम कई एक्टिविटीज में पैड्स के साथ बहुत परेशान रहते हैं।
Yoga, running, jogging, daily exercise, dance और स्विमिंग में तो अक्सर ये अपनी जगह से हिल ही जाता है, जिससे कपड़े खराब होने का डर रहता है। लेकिन मेंस्ट्रुअल कप में ऐसी कोई परेशानी नहीं होती, क्योंकि ये अंदर जाकर ठीक से फिट हो जाता है और अपनी जगह से नहीं हिलता। मेंस्ट्रुअल कप को साइंटिफिकली डिजाइन ही इस तरह किया गया है कि ये अंदर जाकर वेजाइनल मसल्स के साथ पूरी तरह अपनी ग्रिप बना लेता है, ताकि किसी तरह की कोई लीकेज नहीं हो और हम पीरियड्स में बिल्कुल फ्री रह सकें। मेंस्ट्रुअल कप मैं पैड्स की जगह इसलिए भी प्रेफर करती हूँ क्योंकि ये पैड से सस्ता पड़ता है, क्योंकि ये अकेला कप ही 10 साल तक आराम से चलता है, यानी अब हर महीने हर बार पीरियड्स में पैसे खर्च करने की जरूरत नहीं है। ये वो मेन रीजंस हैं जिनकी वजह से मैं पैड्स की जगह मेंस्ट्रुअल कप यूज करने लगी और अब तक मैंने इसके 3-4 ब्रांड्स ट्राई करा। डिटेल में बताई गई है कि इसको कैसे यूज करना है और इसको कैसे रिमूव करना है, इसकी क्लीनिंग कैसे करनी है और इसको स्टेरिलाइज कैसे करना है। ये पाउच भी एक बहुत सॉफ्ट कपड़े से बना हुआ है जिसमें आप अपना एवरटीन मेंस्ट्रुअल कप संभाल कर रख सकते हैं, जिससे ये खराब नहीं होता, इसमें डस्ट वगैरह नहीं आती और ये पूरी तरह सेफ रहता है। और ये है बॉक्स में मेंस्ट्रुअल कप, जो कि बहुत ही सॉफ्ट है ताकि इसे इजीली अपने प्राइवेट पार्ट के अंदर डाला जा सकता है और आराम से पूरा दिन अंदर ही रखा जा सकता है। इस पर मेजरमेंट्स भी लिखे होते हैं। इसके ऊपर की तरफ ये एक बहुत सॉफ्ट लेकिन एकदम फर्म रिम है जो अंदर अपनी मजबूत ग्रिप हमारी मसल्स के साथ बना लेती है, जिससे ये पूरी तरह अंदर फिट रहता है, अपनी जगह से बिल्कुल भी हिलता नहीं है। कप में नीचे की तरफ ये लाइंस बनी हुई हैं जो कप पर हमारी फिंगर्स की ग्रिप को बहुत इजी बनाती हैं, जिससे हम इसे इजीली अपने अंदर इंसर्ट कर पाते हैं और बाद में उतना ही इजीली इसे बाहर भी निकाल पाते हैं। और इस दौरान भी ना तो ये कप हिलता है और ना ही कोई लीकेज होती है। अब सवाल आता है इसके साइज का। जैसे पैड्स अलग-अलग रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अलग-अलग वैरायटी में आते हैं, वैसे ही मेंस्ट्रुअल कप जनरली दो साइज में आता है, एक स्मॉल साइज और दूसरा लार्ज साइज। अगर आपको ब्लीडिंग कम होती है तो आपके लिए स्मॉल साइज कप परफेक्ट है, लेकिन अगर आपको ब्लीडिंग ज्यादा होती है तो आपको लार्ज साइज कप लेना चाहिए। इसी तरह अगर आप टीनेज गर्ल हो, मैरिज नहीं हुई है, सेक्सुअली इनएक्टिव है, तो आपके लिए स्मॉल साइज कप परफेक्ट है। लेकिन अगर आप मैरिड हैं, सेक्सुअली एक्टिव हैं, तो आपको लार्ज साइज कप लेना चाहिए। आइए अब देखते हैं इसको अंदर कैसे डालना है और बाद में रिमूव कैसे करना है। इसे इंसर्ट करने की फर्स्ट स्टेप ये है कि आप अपने हाथों को प्रॉपरली वॉश कर लीजिए, फिर अपने वेजाइनल एरिया को भी प्रॉपरली वॉश कर लीजिए, उसके बाद इस कप को भी प्रॉपरली वॉश कर लीजिए, जिसके लिए आप इसे 5 मिनट गर्म पानी में उबाल भी सकते हैं। फिर इस कप को इस तरह नीचे की तरफ पिंच कीजिए, जिससे इसकी ओपनिंग नैरो हो जाएगी। फिर इसे आप इस तरह आराम से अंदर इंसर्ट कर लीजिए। इसे एकदम सीधा इंसर्ट नहीं करना होता है, बल्कि तिरछा इंसर्ट करना होता है, क्योंकि हमारी बॉडी की शेप अंदर से ऐसी ही होती है।
जब ये करीब वन फोर्थ अंदर चला जाए तब इसे यहाँ से रिलीज कर दीजिए। इससे ये इस तरह से खुल जाएगा। फिर इसे धीरे धीरे पूरी तरह अंदर इंसर्ट कर लीजिए, जिससे ये अंदर ही सारा ब्लड कलेक्ट कर लेगा। इसको अंदर इंसर्ट करने के लिए दूसरा तरीका ये है कि इसे आप इस तरह बीच में से दबाकर सी शेप में भी फोल्ड कर सकते हैं। इससे भी इसकी ओपनिंग नैरो हो जाती है और ये इजीली इंसर्ट हो जाता है। अब आप 10-12 घंटे के लिए बिल्कुल फ्री हैं। यहाँ तक कि आप सारी आउटडोर एक्टिविटीज भी कर सकते हो, including swimming, cycling, jogging, yoga and daily exercise. Even आपको दिन भर टॉयलेट जाने में या पी करने में भी किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि ये बॉडी के निचले हिस्से में इंसर्ट होता है, जबकि पी करने के लिए बॉडी में अलग से ओपनिंग बनी होती है, जिसका इस हिस्से से कोई रिलेशन नहीं होता। फर्स्ट टाइम यूज करने में कुछ देर तो ये आपको अपने अंदर महसूस होगा, लेकिन थोड़ी देर बाद आप इतने कंफर्टेबल हो जाएंगे कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने अपनी बॉडी के अंदर कुछ डाल रखा है। मेंस्ट्रुअल कप यूज करने के बाद रिमूव करने के लिए आपको उसका ये स्टेम वाला हिस्सा बिल्कुल धीरे से पकड़कर थोड़ा सा बाहर खींचना होता है। जब ये रिंग्स वाला हिस्सा आप पकड़ पाते हैं तब इस रिंग वाले हिस्से को बिल्कुल हल्का सा पिंच करना है, जिससे कप के ऊपर वाली ये रिम बॉडी के अंदर अपनी पकड़ ढीली कर देती है। तब इसको इस तरह थोड़ा सा ट्विस्ट करते हुए बाहर निकाल लेना है। ये बहुत ही ज्यादा इजी होता है, यूज करने पर सब कुछ बहुत आसानी से हो जाता है। अब इसमें जो ब्लड कलेक्ट हुआ है उसे आप टॉयलेट में फ्लश कर सकते हैं और इसको अच्छी तरह वॉश करके पानी में पाँच मिनट उबाल कर स्टरलाइज करके फिर से यूज कर सकते हैं। सभी गर्ल्स से मेरी रिक्वेस्ट है कि वुमेन हेल्थ के एक्सक्लूसिव वीडियोस देखते रहें।